नमस्कार, मैं हूं प्रशांत भारद्वाज और आप देख रहे हैं NewsroomPost. बीते कुछ वक्त से लगातार गिर रहा भारतीय रुपया और अर्थव्यवस्था की सुस्त रफ्तार सरकार के लिए चिंता का सबब बनी हुई है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF ने 2022 के लिए भारत की जीडीपी वृद्धि दर के अनुमान को घटाकर 6.8% कर दिया है। IMF का मानना है कि 2023 में भारत की अर्थव्यवस्था 6.1% की दर से बढ़ेगी। वृद्धि दर का अनुमान घटाए जाने के बावजूद भारत सबसे तेजी से आगे बढ़ने वाली Economy भी बना रहेगा। IMF ने कहा कि दुनिया की तीन सबसे बड़ी अर्थव्यवस्थाएं अमेरिका, चीन और यूरो एरिया, इनकी ग्रोथ रेट 2022 में सुस्त बनी रहेगी। IMF के अनुसार वैश्विक मुद्रास्फीति इस साल 9.5% तक जाकर नीचे आना शुरू होगी और 2024 तक 4.1% पर आ जाएगी। IMF के अनुमान के हिसाब से दी जाने वाली रैंकिंग में भारत छठवें पायदान पर है। IMF से पहले विश्व बैंक भी भारत की आर्थिक विकास दर में गिरावट का अनुमान जता चुका है। ऐसे में हमने आगामी साल में भारत की आर्थिक रफ्तार कैसी रहेगी और IMF किसी भी देश की इकोनॉमिक ग्रोथ को किस तरह कैलकुलेट करता है, जब हमने अर्थशास्त्री शरद कोहली और आर्थिक मामलों के जानकार लक्ष्य अरोड़ा से ये दो सवाल पूछे तो सुनिए उन्होंने क्या कुछ कहा।
इंडिया की ग्रोथ आने वाले साल में बहुत ही चैलेंजिंग रहने वाली है, क्योंकि अगर पूरे विश्व में Recession यानी मंदी की आहट होती है तो उसका कैस्केडिंग और रिपलिंग इफेक्ट इंडिया पर भी आएगा। इंडिया के निर्यात प्रभावित होंगे। इंडिया में जो इंपोर्ट आता है किसी सप्लाई चेन डिसरप्शन की वजह से वो भी प्रभावित हो सकता है। आज पूरी की पूरी दुनिया एक ग्लोबल विलेज है। कोई देश अपने आप को ये नहीं कह सकता कि वो दुनिया से अलग थलग है, और खासकर वो देश जो कि आयात और निर्यात ज्यादा करते हैं। तो भारत दुनिया का एक चमकता सितारा जरूर होगा, बाकी की विकसित Economy से बेहतर जरूर होगा, पर हम ये कभी नहीं कह सकते कि भारत बिल्कुल अछूता रहेगा। अगर Recession आता है और अगर दुनिया भर की ग्रोथ प्रभावित होती है तो भारत भी प्रभावित होगा। आखिर भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है, तो भारत को भी इसके थोड़े बहुत परिणाम भुगतने पड़ेंगे। यद्यपि बाकी की दुनिया से भारत की परफॉर्मेंस, भारत की जीडीपी ग्रोथ बहुत बेहतर रहने वाली है। IMF जब किसी देश की ग्रोथ का अनुमान देता है तो चार मुख्य पिलर्स होते हैं किसी भी अर्थव्यवस्था के। पहला होता है प्राइवेट कंजम्पशन, जो कि भारत एक कंजम्पशन ड्रिवन Economy है। दूसरा होता है प्राइवेट इन्वेस्टमेंट, कि निजी निवेश कितना हो रहा है। तीसरा होता है गवर्नमेंट इन्वेस्टमेंट या गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर, कि कितना सरकार खर्च कर रही है। जैसा कि भारत में नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन पर भारत सरकार ने 100 लाख करोड़ से भी ऊपर का खर्च कमिट किया हुआ है और हो भी रहा है। और चौथा पिलर या चौथा स्तंभ होता है एक्सपोर्ट, कि उस देश का एक्सपोर्ट यानी कि निर्यात कितना है। इन चार पैमानों पर IMF तय करता है, ये मुख्य पैमाने हैं। इसके अलावा पर कैपिटा इनकम हो गई, इंडस्ट्रियल आउटपुट हो गई, एग्रीकल्चर प्रोडक्शन हो गई। भारत जैसे देश में ये सब चीजें भी देखी जाती हैं। गरीबी की रेखा देखी जाती है, गरीबी का स्तर देखा जाता है। भारत जैसे देश पर तो मानसून भी देखा जाता है कि आने वाले साल में या आने वाले सालों में मौसम का क्या हाल रहेगा। कुल मिला के इन पैमानों पर IMF किसी भी देश को की ग्रोथ की दर को निर्धारित करता है या अनुमान लगाता है कि आने वाले समय में कैसी ग्रोथ रहने वाली है।
जैसे आप देख रहे हैं कि लोग पेट्रोल से कन्वर्ट होके अपना इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में आ रहे हैं, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल की एक तो पॉल्यूशन नहीं करती, तो अगर पॉल्यूशन नहीं करेगी तो हमारे जो एनवायरनमेंट में एक पॉजिटिविटी रहेगी, मतलब पॉल्यूशन हटेगा तो ऑटोमेटिकली बीमारी भी नहीं होगी। तो ये जो ड्रास्टिक चेंजेस जो आ रहे हैं ना, वो हमारे हिंदुस्तान के लिए एक बहुत अच्छा आने वाले टाइम में दिखने को मिलेगा। हमारी जीडीपी ग्रो करेगी, क्योंकि अगर हम ओवरऑल एक साल की बात करें तो एक इंडिया ही एक ऐसी कंट्री है जो उसको सर्वाइव, Recession को सर्वाइव कर पा रही है। सबसे पहले रीज़न कि हमारी जो मैनेजमेंट है वो बहुत अच्छी है और यहाँ पे कंज्यूमर बहुत ज़्यादा है, तो लोग ज़्यादा खरीदते हैं, ज़्यादा प्रोडक्शन होती है, तो ऑटोमेटिकली जब पॉपुलेशन ज़्यादा है तो ऑटोमेटिकली हर कंट्री में एक ग्रोथ रहती है। तो मेरे हिसाब से जो इंडिया है वो सेकंड नंबर पे हो सकती है। IMF, जो भी IMF होती है ना, वो उस हिसाब से सिलेक्ट करती है कि किसकी कितनी कंट्री की जीडीपी है, क्या ग्रोथ चल रही है, क्या उसके ऊपर लाइबिलिटीज़ है, कितना उसने वर्ल्ड बैंक से पैसा ले रखा है, कितने वो रिटर्न दे रहे हैं, कितने कौन सा, जैसे वर्ल्ड में आप देखेंगे कि सेकंड नंबर पे अदानी आ गया, तो ऐसे ऐसे इसका मतलब जो इंडिया है वो धीरे धीरे ग्रो कर रहा है। तो अगर ग्रो कर रहा है तो अब वो देख रहे हैं कि हमारे यहाँ जो रिफॉर्म्स आ रहे हैं, नए गवर्नमेंट रूल्स बना रही है कि हाँ अगर हम छोटे स्मॉल इंडस्ट्रीज़ को लोन चाहिए, जिस तरीके से भी चाहिए, तो वो हेल्प कर रही है। अगर गवर्नमेंट साथ देगी तो ऑटोमेटिकली हम ग्रो करेंगे।
यानी कुल मिलाकर कहा जाए तो अगले वित्त वर्ष में केवल भारत ही नहीं बल्कि दुनिया के ज्यादातर देशों में आर्थिक मंदी आएगी। भारत की आर्थिक विकास दर में भी गिरावट जरूर दर्ज की जाएगी, लेकिन फिर भी भारतीय अर्थव्यवस्था दुनिया की सबसे तेज रफ्तार से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्था बनी रहेगी। तो इस वीडियो में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। ये तमाम जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। फिर मिलेंगे आपसे एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार।